नमस्कार मित्रो, सम्वेग आईएस में आपका स्वागत है, आज का जो वीडियो है, वो उत्राखंड राज्जी के जो बजट पास हुआ है 2019 पीस का, उसमें वाटर बॉड़ीज के संडरक्षन के लिए और पेजल के लिए क्या प्रावधान किये गये हैं, उस पर बेजड है तो बात करते हैं सबसे पहले, राज्जी सरकार ने पेजल, जल संबर्धन और सिचाई के लिए अनिक जनपदों में जलाशियों का निर्मान किया है, जिन में अगर बात करें तो देरादून में सूर्याधार जील, पिथोरागड में थरकोड जील, चमपाउत में कोली ढेक जील और अलमुडा में गगास नदी, इन पर जलाशियों का निर्मान प्रारंब हो गया है, इसी तरह सरकार ने कोसी, बिंदाल और रिस्पना नदियों के उनर जीवी करन की दिशा में भी गंभीर प्रियास किये हैं और सरकार इस दिशा में प्रियास रत है, अगर हम बात क सौंग बात पेजल प्रियोजना की, तो सौंग बात पेजल प्रियोजना देहरादून जनपत के लिए आगामी आने वाले समय में एक वरदान साबित होगी, यह आगामी जो तीस वर्ष हों, जो आने वाले जो तीस वर्ष हैं, उसमें देहरादून जनपत के लिए, देहरा तो देरादून जिला है वो 24 गंटे तक वाटर सप्लाई वहाँ पे 24 गंटे वाटर सप्लाई सुनिष्चित की जाएगी और यह जो प्रोजेक्ट है यह लगभग 350 तिनों में पूरा होगा। सोंग नदी की अगर हम बात करें तो सोंग नदी दून घाटी में बहने वाली एक बहुत बड़ी नदी है यह रायवाला के पास गंगा नदी से मिल जाती है यह सिस्वा नदी की एक सायक नदी है और अगर हम इसकी सायक नदियों की बात करें तो जिनफें कालीगार, सहतलहरा असान रिवार और रिस्पना रिवार मुख्य हैं इसी तरह जमरानी बांद बहुत देशी पर्योजना की बात करते हैं जमरानी बांद बहुत देशी पर्योजना वर्तमान में काफी चर्चा में है इसके लिए उत्राखंड सरकार और उत्तरप्रदेश सरकार के बीच में एक M जब्रानी बांद भह उद्देशी पर्योजना से उत्राखंड और उत्तरप्रदेश दोनू राज्रयों को फाइदा होना है, इस जम्रानी बात का जो मुख्य उद्देश है इन दोनु राजियों में पेजल की समस्या को सॉल्व करना और सिचाई की जो समस्या है उसको सॉल्व करना है, मुख्य उद्देश इसका, लेकिन इससे जो लाब पहुंचना है वो यूपी को ज्यादा पहुंचना है, अर्था इस शहर इस पर्योजना से ज्यादा लाभनवित होगा और हल्दवानी की जो प्रेजल समस्या है उसका इसके माध्यम से निदान हो सकेगा. अब हम बात करते हैं नगरी छेत्रों में सीवेज ब्याउस्ता की इसके लिए राजसरकारद्वारा, हरिद्वार और रिशिकेष में सीवेज की ब्याउस्ता को सुचारू रूप से चलाने के लिए सीवेज ब्याउस्ता के लिए जर्मनी की वित्ती सस्ता KFW और भारत सरकार के साथ एक अनुबंद किया गया है परवती छेत्रों में पेजल उपलब्दा सुनिशित करने के लिए नाबाट पोशित अनेक योजनाय संचालित की जा रही है नाबाट National Bank for Agriculture and Rural Development इसकी स्तापना बार जुलाई 1982 को की गई इसका जो मुख्य उद्देश यह है वाकरशी और ग्रामीड विकास है तू फंड उपलब्द कराना तो इसके तहट जो योजनाय चलाई जा रही है उसमें है टिहरीम के अंतरगत अकरी बारजूला पंपिंग पेजल योजना पॉड़ी के तहत चिनवाडी डांडा और भहरवगड़ी पेजल योजना चमुली जिले में ग्वालदम पेजल योजना उत्तरकाशी में किशनपूर पंपिंग पेजल योजना अलमुडा में चांदी खेत, पंपिंग पेजल यूजना, शक्ति पीट पेजल यूजना, रध्खाल सिमिस्टाना पेजल यूजना और कोसी बेराज से मठेला पेजल यूजना इसी तरह बागेश्वर जिले में गरूड पेजल यूजना और पितोरागड के तहत चौकडी ओडियारी पेजल यूजना चलाई जा रही है इसी तरह जो आने वाले साल हैं उनमें नाबाड़ दोरा वित्त पोशित जो निर्माणाधीन यूजना हैं उसके सापेक चे लगभग 1170 बस्तियों को लाभान वित्त किया जा सकेगा नमामी गंगी यूजना जिसके माध्यम से गंगा और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनको प्रदूशन मुक्त करने की दिशा में सरकार एक अभूतपूर्व पहल कर रही है राजसरकार भी गंगा नदी में जो अपरिशोदित सीवर है और अन्य परदूशित जल है उसके प्रवेश पर पूर्ण रोक लगाने है तूपूरी तरह से प्रतिबद्ध है इसके तहब गंगा नदी की मुख्यधरा के किनारे इस्तित पंदरो नगरों में जो पहले से निर्मित सीवेश ट्रीट्मेंट प्लांड उनके उच्चीकरण की बात कही जा रही है नवीन सीपी के निर्माण की बात कही जा रही है तथा गंदे नालों के स्टिपी में डायवर्जन से संबंदित 19 प्रियोजना हों हेतू 945 करोण तथा और अन्ने स्थानों पर 21 इसनान घाट और 21 संशान घाट के निर्माण हेतू लगवए 171 करोड की स्विकृती राजसरकार द्वारा दी जा चुकी है सुके जल सुरोतों के पुनरजीवी करण के लिए स्वचल प्रियोजना के माध्यम से जल सुरोतों से संबंदित आंकड़े और उनके जियोटेग्ड फोटोग्राप अप्लोड करने के लिए एक वेब पोर्टल का विकास किया गया है वर्टमान में इसके तहट लगभग 4,494 सुरोतों की मैपिंग और जियोटेगिंग की जा चुकी है वर्ष 2018-19 के भाषण में वर्ष 2022 तक 5000 समस्यागरेस्त प्राक्टरतिक जल सुरोतों को पुनरजीवीत करने का लक्ष राज्यसरकार ने रखा था वर्ष जल सनरक्षन के छेतर में विफिन योजनाओं के अंतरगत कैमपा योजना में जल सनरक्षन कारे के छेतर में 1948 जलकुंड, 2217 चेकडेम तथा 1235 हेक्टियर 1 कंटूर एम 704 खाल का निर्मान किया गया है कैमपा, कमपन सेंट्री, अफोरेश्टेशन, फंड मैंजमेंट एंड प्लैनिंग अथरोटी एक वर्ष 2016 में एक कैमपा कानून लाया गया जंगलों के कटाओं के बदले खाली जमीन पर पेड लगाने और वन्ले जीवन को बचाने हेतू इसका जो मुख्य उद्देश्य है, उद्द्योग और कारखानों के लिए काटे गए जंगलों के बदले नए पेड लगाना और कमजोर जंगलों को घना और स्वस्त बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है कमपनियां वन भून के इस्तिमाल के बदले मुआवजे के तौर पर कमपन सेंट्री अफोरेस्टेशन फंड में पैसे जमा करती है जिसके लिए इस कैमपा का निर्माण किया गया है फंड का जो इस्तिमाल है वो नए जंगल लगाने और वन जियों को बसाने फोरेस्ट इकोसिस्टम को सुधारने के अलावा इंफ्रास्ट्रक्शर बनाने के लिए किया जाएगा अक्टुगार दोहजार अठार का एक डाटा है इस फंड के तहत लगबग सत्तर से पिजत्तर हजार करोड रुपे एकटा किये जा चुके है उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा धन्यवाद